नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar की एक ऐसी शख्सियत के बारे में जिनकी पहुंच Bihar के आखिरी व्यक्ति तक थी, लेकिन उनको बहुत कम ही ऐसे लोग हैं जो जानते हैं। आज हम बात करेंगे उत्तर भारत में शोषितों की क्रांति के जनक, अर्जक संस्कृति और साहित्य के पैरोकार, शोषित सामाजिक दल तथा बहुजन पार्टी के संस्थापक, मंडल कमीशन में प्रेरणा स्रोत रहे। इसके साथ ही सर्वहारा के महान नायक और भारत में लेनिन के नाम से जाने जाने वाले babu jagdev prasad Singh के बारे में। Jagdev Prasad का जन्म 2 फरवरी 1922 को महात्मा बुद्ध की ज्ञान स्थली बोध गया के समीप Kurtha प्रखंड के कुरहारी ग्राम में अत्यंत ही निर्धन परिवार में हुआ था। इनके पिता प्रयाग नारायण कुशवाहा के पास प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक थे तथा माता रासकली अनपढ़ थी। उनके पिता के मार्गदर्शन में बालक जगदेव ने मिडिल की परीक्षा, मिडिल यानी कि मिडिल स्कूल की परीक्षा पास की। इनकी इच्छा उच्च शिक्षा ग्रहण करने की थी। हाई स्कूल के लिए वो जहानाबाद चले गए। उच्च मध्यम वर्गीय परिवार में पैदा होने के कारण babu jagdev prasad की प्रवृत्ति शुरू से ही संघर्षशील रही है। वो बचपन से ही विद्रोही स्वभाव के थे। एक दिन बिना किसी गलती के एक शिक्षक ने Jagdev Babu को चाटा जड़ दिया। कुछ दिनों बाद वही शिक्षक कक्षा में पढ़ाते पढ़ाते खराता भरने लगे। जगदेव जी ने उनके गाल पर एक जोरदार चांटा मारा। शिक्षक ने प्रधानाचार्य से शिकायत की। Jagdev Babu ने निडर भाव से कहा, गलती के लिए सबको बराबर सजा मिलनी चाहिए, चाहे वह छात्र हो या शिक्षक। किशोर जगदेव प्रसाद ने पंचकठिया प्रथा का अंत करवाया। उस इलाके में किसानों की जमीन की फसल का 5 कट्ठा जमींदारों के हाथियों को चरा देने की प्रथा थी। गरीब तथा शोषित वर्ग का किसान जमींदार की इस जबरदस्ती का विरोध नहीं कर पाता था। Jagdev Babu ने इसका विरोध करने को उठाना। Jagdev Babu ने अपने हमजोली साथियों से मिलकर रणनीति बनाई। जब महावत हाथी को लेकर फसल चराने आया तो पहले उसे मना किया गया। जब महावत नहीं माना तो Jagdev Babu ने अपने साथियों के साथ महावत की पिटाई कर दी और आगे से न आने की चेतावनी भी दे दी। इसी घटना के बाद पंचकठिया प्रथा बंद हो गई। Jagdev Babu आगे की शिक्षा ग्रहण करने के लिए घर से बाहर चले गए। आपको बता दें कि उनके पिता अस्वस्थ रहने लगे। Jagdev Babu की मां धार्मिक स्वभाव की थी। अपने पति के सेहत के लिए उन्होंने देवी देवताओं से खूब पूजा अर्चना की। तक इसके साथ ही उन्होंने मन्नतें भी मांगी। इन सब के बावजूद उनके पिता का देहावसान हो गया। यहीं से Jagdev Babu के मन में हिंदू धर्म के प्रति विद्रोही भावना पैदा हो गई। उन्होंने घर के सारे देवी देवताओं की मूर्तियां, तस्वीरों को उठाकर पिता के अर्थी के पर ही डाल दिया। उन्होंने ब्राह्मणवाद का प्रतिकार मानवता के सिद्धांतों के जरिए किया। Jagdev Babu के घर की परिस्थिति और तमाम झंझावातों के बीच उच्च शिक्षा के लिए पटना विश्वविद्यालय में स्नातक तथा स्नातक की पढ़ाई की। यहाँ पढ़ाई करते हुए उन्होंने उनकी मुलाकात चंद्रदेव प्रसाद वर्मा से हुई। चंद्रदेव वर्मा ने Jagdev Babu के विभिन्न विचारों को बढ़ने और जानने सुनने के लिए प्रेरित किया। अब Jagdev Babu ने सामाजिक राजनीतिक गतिविधियों में, में भाग लेना शुरू किया और राजनीति की तरफ प्रेरित हुए। इसी दौरान वो Socialist Party से जुड़ गए। इसी पार्टी का मुख्य पत्र जनता का उन्होंने संपादन भी करना शुरू कर दिया। जब वो हैदराबाद में उदय पत्रिका के लिए संपादन कर रहे थे तो उस दौरान उन्हें धमकियां भी मिलने लगी। इसके बाद उनका प्रकाशन के साथ मनमुटाव हो गया और सब कुछ छोड़कर वो पटना चले आए। पटना आने के बाद वे समाजवादी आंदोलन की उस समय धूम थी, लेकिन जेपी और Lohia के विचारों में अंतर था। Jagdev Babu ने राम मनोहर Lohia को साथ लिया और आगे बढ़े। उन्होंने Socialist Party के संगठनात्मक ढांचे को मजबूत किया और समाजवादी विचार धारा का देसीकरण करके इसको घर घर तक पहुंचा दिया। Jagdev Babu ने उन्नीस सौ सड़सठ के विधानसभा चुनाव में Sansopa यानी कि संयुक्त Socialist Party, उन्नीस सौ छियासठ में Praja Socialist Party और Socialist Party का एकीकरण हुआ के उम्मीदवार Jagdev Babu ने उन्नीस सौ सड़सठ के विधानसभा चुनाव में Sansopa यानी कि संयुक्त Socialist Party, अगर हम इसको और विस्तार से समझे तो उन्नीस सौ छियासठ में Praja Socialist Party और Socialist Party का एकीकरण हुआ था। वे Kurtha से उम्मीदवार बने और उनको वहां से जीत भी हुई। उनके अथक प्रयासों से स्वतंत्र Bihar के इतिहास में पहली बार संविद सरकार बनी तथा Mahamaya Prasad Bihar के मुख्यमंत्री बने। Jagdev Babu और Karpoori Thakur की सूझबूझ से पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ, लेकिन पार्टी की नीतियों तथा विचारधारा के मसले पर Lohia से अनबन हुई और उस समय एक नारा बहुत ही प्रचलित हुआ, कमाए धोती वाला और खाए टोपी वाला की स्थिति देखकर Sansopa छोड़कर पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को Shoshit Dal नाम से एक नई पार्टी बनाई। Bihar की राजनीति को जनवादी बनाने के लिए उन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक क्रांति की आवश्यकता महसूस की। वे मानववादी रामस्वरूप वर्मा द्वारा स्थापित Arjak Sangh, जिसकी स्थापना एक जून उन्नीस सौ अड़सठ को हुई थी, उसमें वे शामिल हो गए। Jagdev Babu ने कहा था कि Arjak Sangh के सिद्धांतों के द्वारा ही ब्राह्मणवाद को खत्म किया जा सकता है और सांस्कृतिक परिवर्तन कर मानववाद स्थापित किया जा सकता है। पाँच सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को Jagdev Babu हजारों की संख्या में शोषित समाज का नेतृत्व करते हुए अपने दल का काला झंडा ले बढ़ गए। Kurtha में तैनात डीएसपी ने सत्याग्रहियों को रोका तो Jagdev Babu ने इसका प्रतिकार किया और विरोधियों के पुनर्नियोजित जाल में वो फंस गए। पुलिस ने उनके ऊपर गोली चला दी। गोली सीधे उनके गर्दन पे जा लगी और वो गिर पड़े। सत्याग्रहियों ने उनका बचाव किया, किंतु क्रूर पुलिस घायलावस्था में उन्हें पुलिस स्टेशन ले गई। पुलिस प्रशासन ने उनके मृत शरीर को गायब करना चाहा, लेकिन भारी जनदबाव के चलते उनके शव को छह सितंबर को पटना लाया गया। उनकी अंतिम शव यात्रा में देश के कोने-कोने से लाखों लोग शामिल हुए। Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही हस्तियों के बारे में जानने के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।